क्या आप जानते हैं कि बड़े होने के बाद भी आपका ब्रेन कॉन्स्टेंटली अडेप्ट होता रहता है, चेंज होता रहता है ताकि आप बेहतर फंक्शन कर पाएँ? इस कॉन्सेप्ट को कहते हैं Neuro-plasticity. इसको यूज़ करके हम अपने बैड हैबिट्स को तोड़ सकते हैं, एंग्जाइटी को रोक सकते हैं और अपने फोकस को बढ़ा सकते हैं। तो आप में से जिन लोगों को Neuro-plasticity के बारे में नहीं पता, आइए आज जानते हैं सरल शब्दों में कि इसका मतलब क्या है और कैसे हम इसको यूज़ करके अपनी लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। मेरा नाम है आयुष चंद्रा, मैं हूं एक registered psychologist and let's dive into it. Mother nature ने या बायोलॉजी ने हमें एक ऐसी क्षमता दी है जिससे हम अडेप्ट कर सकते हैं किसी भी परिस्थिति के अंदर। इसका बहुत ही सरल एग्जाम्पल है कि जब मौसम बदलता रहता है तो हम लोग भी अपनी त्वचा, हमारी बॉडी, हमारा जो ब्लड रेगुलेशन है और सारी चीज़ें हम अपनी रेगुलेट कर लेते हैं। यदि आप किसी और नई कंट्री में ट्रैवल करेंगे, वहाँ का टाइम जोन अलग होगा, दिन रात का फ़र्क होगा, तब भी आप कुछ दिन के बाद देखेंगे आपका ब्रेन उस पर बहुत आराम से एडजस्ट कर सकता है और बहुत आराम से उसमें अपने आप को ढाल लेगा। इसी को कहते हैं neuroplasticity, the brain's ability to reorganize itself for your betterment. और इस कॉन्सेप्ट का यूज करके ही मैं बहुत सारे लोगों को थेरेपी में मदद करता हूं। देखिए, ऐसे चार तरीके हैं जिससे ब्रेन अपने आप को चेंज करता है। पहला है ऑटोमेटिक तरीका, जिसको कहते हैं न्यूरोजेनेसिस। इसमें क्या होता है कि ब्रेन अपने आप ही उम्र के साथ साथ, एक्सपीरियंसेस के साथ साथ अपने ब्रेन सेल्स को डेवलप करता रहता है। कॉन्स्टेंटली ये प्रोसेस आपके बिना कोशिश किए ही चलता रहता है। तो इसका मतलब क्या है कि ब्रेन एक एक्टिवली लिविंग ऑर्गन है, वो अपने आप को चेंज करता रहता है। सेकंड तरीका है न्यूरोसिंथेसिस, यानी कि न्यू साइनेप्सिस बनाना, न्यू न्यूरॉन्स का क्रिएशन होना। ये कैसे होता है? दो मेजर तरीके हैं इंसान की ज़िंदगी में। पहला है नई स्किल्स सीखना, नए तरीके, तौर तरीके सीखना, कोई हॉबी, कोई आर्ट, कोई स्किल, कोई गेम, या फिर एक्सपीरियंसेस गेन करना। आप ट्रैवल कर रहे हैं, आपकी नई नई चीज़ों में रुचि बढ़ रही है, आप अलग अलग जगहों पर जा रहे हैं, आर्ट देख रहे हैं, इन सब चीज़ों से संगीत सीख रहे हैं या जान रहे हैं या सुन रहे हैं, इन सब नई रुचियों से, नए तरीके, तौर तरीके अडेप्ट करने से आपका न्यूरोसिंथेसिस होता है, यानी कि नए न्यूरॉन्स बनने के लिए प्रमोट किए जाते हैं ब्रेन के अंदर। फिर आता है न्यूरो स्ट्रेंथनिंग या न्यूरो रीइंफोर्समेंट। उसमें क्या होता है कि आपके जो न्यूरॉन्स हैं, जो साइनेप्सिस हैं, वो स्ट्रेंथन हो जाते हैं और मजबूत होते हैं। कैसे होता है ये प्रोसेस? देखिए, कोई भी प्रोसेस जो आपको ऑलरेडी आता है या आपने सीखा है, अगर आप उसको बार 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 दोहराते रहें तो आपके जो न्यूरॉन्स हैं एक ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म कर लेंगे जिससे कि वो स्ट्रक्चर बहुत मजबूत हो जाएगा over a period of time. For example, आप में से कई लोग गाड़ी चलाते होंगे, स्कूटी चलाते होंगे, या कई सारे लोग खाना बनाना जानते हैं या म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले करना जानते हैं। तो जब वो लोग इतने सालों से ये काम कर रहे हैं, अब उन्हें कोई मैनुअल देखने की ज़रूरत नहीं है, वो नींद में भी कहते हैं आंखें बंद करके भी ये काम कर सकते हैं। तो this is about neuro strengthening या न्यूरो रीइंफोर्समेंट के तहत ये काम हो जाता है। आप में से कई लोग भी लाइट जाने पर अपने घर में नेविगेट कर सकते हैं, बता सकते हैं कि टॉर्च कहाँ है, टेबल कहाँ है। ये सब सिर्फ रीइंफोर्समेंट की वजह से हुआ है। और लास्ट जो तरीका है वो है न्यूरो डिजेनरेशन या वीकनिंग ऑफ न्यूरॉन्स या न्यूरल पैटर्न्स। इसमें क्या होता है कि जो न्यूरॉन्स यूज नहीं होते हैं, ब्रेन उसको डीजनरेट या वीक कर देता है और अल्टीमेटली उसको खत्म कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, एल्जेब्रा का एग्जाम्पल मैं बहुत लोगों को देता हूँ। एल्जेब्रा हमने स्कूल में पढ़ी थी नौवीं क्लास में या आठवीं क्लास में।
Now we don't actively remember it if we don't use it regularly. मैं भी ट्रिग्नोमेट्री के कुछ फॉर्मूलाज भूल चुका हूं क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में उसको बार बार दोहराया नहीं है। उसी के विपरीत जिन चीज़ों को मैंने दोहराया है वो मुझे याद रह गई हैं। सेम आपको भी समझना होगा कि आपको कुछ भी चीज़ भूलनी है, कोई भी चीज़ को ख़त्म करना है ब्रेन से, उसको यूटिलाइज करना, उसका यूज़ करना, उस पर मंथन करना, उस पर चिंतन करना आपको कम करना पड़ेगा, कम से कम करना पड़ेगा। और तब जाकर आपका ब्रेन देखेगा कि अरे this person is not even bothered about it, इसको तो यूज़ ही नहीं है कोई इस काम का, तो why am I keeping it, चलो इसको हटाते हैं। तो इसी तरीके से हमारा ब्रेन किसी चीज़ को डिप्लीट करता है, किसी चीज़ को हटा देता है हमारे ब्रेन से। तो ये तरीका आप में से सब इंसान, हर ह्यूमन बीइंग नेचुरली भी करता है, जैसे मैंने अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री का एग्जांपल दिया, लेकिन कई बार हमें इसको करने के लिए कुछ तरीके, साइकोथेरेप्यूटिक तरीके यूज़ करने पड़ते हैं ताकि आपके जो एंग्जाइटी या OCD के थॉट्स हैं वो भी साइड साइड चले जाएं, उसको भी हम यूटिलाइज ना करें, उसको भी हम आने दें और जाने दें without touching them. So that is what you learn in therapy. अब एंग्जाइटी और OCD के एग्जाम्पल से समझते हैं कि कैसे कि Neuroplasticity हमारे ब्रेन को इफेक्ट कर रही है और कैसे हम इसी का इस्तेमाल करके साइकोथेरेप्यूटिक वे में इससे बाहर निकल सकते हैं। देखिए, सबसे पहली बात क्या है, सिंपल सा हमने कहा कि ब्रेन के न्यूरॉन्स एक पैटर्न में चलते हैं, राइट। तो पैटर्न कैसा कि ए के बाद बी आएगा, बी के बाद सी आएगा, सी के बाद डी आएगा। तो ये पैटर्न हम चलाते रहते हैं। हमारा ब्रेन जिस पैटर्न को रिपीट करता है वो उतना ही स्ट्रेंथन हो जाता है, हमने अभी समझा। OCD में आप कई महीने कई सालों से इसी पैटर्न पे जी रहे हैं। आप ए के बाद बी, बी के बाद सी करते हैं, राइट। एक ट्रिगर होता है, उस ट्रिगर के बाद आपको डर लगता है और डर के बाद आप एक कंपल्शन करते हैं उससे बाहर निकलने के लिए। एग्जैक्टली सब लोग इससे अग्री करते हैं। कंपल्शन डेफिनेटली फिजिकल भी हो सकते हैं और मेंटल भी हो सकते हैं। अब हम ये कर करके हमने क्या किया, आप खुद बताएं। एक क्वेश्चन एंड आंसर का सेशन भी कर लेता हूं छोटा सा, आप खुद बताएं, हमने अपने न्यूरॉन्स को, न्यूरल पैटर्न को स्ट्रेंथन किया या हमने इसको वीक किया? आप इस वीडियो को पॉज करके एग्जाम्पल अपना जो आपका आंसर है वो अपना कमेंट सेक्शन में लिख के जाइएगा। अभी करिए आप पहले दो मिनट, फिर दोबारा वीडियो स्टार्ट करेंगे ताकि मैं देखना चाहता हूं आप में से कितने लोगों को समझ में आई ये बात। All right, now get back to the video. तो हमने अपने न्यूरल पैटर्न्स को हमने स्ट्रेंथन कर लिया, हमने इसको मजबूत कर लिया, एक ही पैटर्न में चलते जा रहे हैं। अब हमारे ब्रेन को आदत पड़ चुकी है कि थॉट आया और एंग्जाइटी हुई और हमने कंपल्शन किया, इस साइकिल में हम फंस गए हैं, राइट। तो अब हमें न्यूरल इंटरप्शन की मदद लेनी पड़ेगी। क्या होता है ये कि हमें ए, बी और सी को इंटरप्ट करना पड़ेगा। समझ लीजिए ट्रिगर, एंग्जाइटी एंड कंपल्शन, ये तीन चीज़ें हैं। एक थॉट आता है, आप एक पर्टिकुलर एंग्जाइटी में आते हैं और फिर आप एक पर्टिकुलर बिहेवियर करते हैं। इसको इंटरप्ट कर दीजिए। ए के बाद बी नहीं करना, ए के बाद हम डी या ई कर लेते हैं। मान लो थॉट आने के बाद आप डरते थे, अब आप मुस्कुराओ, नाचो, गाओ, something something, interrupt that pattern. जैसे ही आप इंटरप्ट करोगे तो न्यूरल पैटर्न्स जो हैं वो अपनी थोड़ी सी स्ट्रेंथ को लूज करेगा, वीकेन हो जाएगा, क्योंकि आपने उस पैटर्न को ब्रेक कर दिया।
अब हमने पैटर्न ब्रेक किया तो पहले दिन थोड़ा सा मुश्किल लगेगा आपको, सेकेंड डे थोड़ा कम, तीसरे दिन थोड़ा और कम, ऐसे करते करते हम इस न्यूरल पैटर्न को वीक कर देंगे। लेकिन ब्रेन बहुत ही क्लेवर चीज़ है, बहुत ही एडवांस्ड ऑर्गन है, तो अगर इसको समझ में आ गया कि आप ऐसे पैटर्न इंटरप्ट कर रहे हो तो कई बार ये बिल्कुल इसको टॉलरेट कर लेता है और ये चीज़ वर्क करना बंद कर देती है। थेरेपी में अक्सर मैं देखता हूँ मेरे पेशेंट्स के साथ। अब करना क्या है, आप लोगों को सिंपली साइकोथेरेपी में जब आप ज्वाइन करते हैं, साइकोथेरेपी में आते हैं, तो हम जैसे जो थेरेपिस्ट हैं जो OCD को जानते हैं, परखते हैं, दिन रात उसी के साथ काम करते हैं, एंग्जाइटी को कम करते हैं, फियर्स हटाते हैं, हम लोग उसको एक सेट पैटर्न में ब्लूप्रिंट बनाते हैं। आपकी हिस्ट्री लेकर, आपकी पुरानी सारी लाइफस्टाइल देखकर, आपकी सीवियरिटी और सिम्टम्स को देखकर एक ब्लूप्रिंट तैयार होता है और ये ब्लूप्रिंट हर एक इंसान के लिए अलग होगा। मैं आपको अभी बता दूं, आप में से कई लोग सोचते हैं आयुष सर मैंने कोई वीडियो देख ली, यूट्यूब से ठीक हो जाऊंगा, यहाँ से ठीक हो जाऊंगा। आपको रिलीफ मिलना एक बात है, लेकिन आप ठीक नहीं हो गए इससे। मैं आपकी वीडियोस बना रहा हूं ताकि आप इससे समझदार बनो, अवेयर बनो और आपको थोड़ी-थोड़ी ज्ञान मिलता रहे, ताकि drop by drop, drop by drop अपनी ज़िंदगी को चलाते रहो। लेकिन मैं कहूं कि मैं दावा कर दूं कि आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे मेरी वीडियोस से, नहीं। आपको थेरेपी में जाना पड़ेगा, आपको मेरे साथ वन ऑन वन कनेक्ट करना पड़ेगा, तभी मैं आपकी हिस्ट्री समझूंगा, सिम्टम समझूंगा, सिवियरिटी समझूंगा, फैमिली हिस्ट्री और सब कुछ। उसके बाद ही मैं आपके लिए एक ब्लूप्रिंट बना सकता हूं कि कैसे आपका न्यूरल इंटरप्शन होगा, कैसे आप इस पैटर्न को तोड़ेंगे। क्योंकि एक बोलना, ज्ञान दे देना एक बात है और आपको एक्चुअली में अप्लाई करना दूसरी बात है। और इसी वजह से एक्चुअली आप लोग ठीक भी नहीं हो पाते हो कई बार, क्योंकि आप सोचते हो कोई यूट्यूबर, कोई लाइफ कोच, कोई गुरु, कोई ऐसी इंसान मेरे को ठीक कर देगा यूट्यूब के ऊपर, तो माफ़ कीजिएगा, ऐसा नहीं होता। अगर ऐसा होता तो आप एक बार फिजिकल इलनेस वाले इंसान को बोलिए, किसी का हाथ टूट जाए, फ्रैक्चर हो जाए, आप बोलिए आप बैठ के ना ज्ञान की वीडियोस देखो, आप कुछ डॉक्टर के पास मत जाओ, इस टूटे हुए हाथ को लेकर आप मोटिवेशन वीडियोस देखो। क्या आप ये सलाह दोगे किसी को? तो अब किसी और को नहीं दोगे तो खुद को क्यों दे रहे हो? Simple as that. So please don't waste your time, make your blueprint, book your first consultation, समझ लो कि कैसे अपने आप को ठीक करना है। एक बार आपने ये समझ लिया, न्यूरल इंटरप्शन होगा, पूरी थेरेपी ही इसके ऊपर बेस्ड है। कई लोग कहते हैं थेरेपी से क्या होता है? थेरेपी से Neuroplasticity को हार्नेस करके हम आपके पैटर्न्स को चेंज करते हैं और ऐसे ही नए पैटर्न्स बनाने में आपकी मदद करते हैं। So all the best to everyone who is suffering and who is becoming a warrior in terms of anxiety and OCD and depression or any kind of mental health issue. Please be brave, don't worry, nothing will happen to you. Connect to a therapist. अगर आप मुझसे संपर्क करना चाहते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं आपको बताऊंगा कैसे कॉन्टैक्ट करना है, कैसे अपॉइंटमेंट बुक करनी है और उसके बाद हम आगे बढ़ सकते हैं। All the best to everyone and take care, keep beating your anxiety, OCD, fears like a pro.